जय हिंद दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है Mr.Scalper के एक और नई वीडियो में और मैं हूं आप सभी का दोस्त Sanchit। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं nifty के बारे में। nifty में हमारा आज के लिए क्या व्यू था, किस तरीके से मार्केट ने इन लेवल्स को फॉलो किया है और अब हम आगे के लिए क्या डायरेक्शन देख रहे हैं, क्या टारगेट्स जो हैं वो nifty के निकल के आ रहे हैं, सारी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को दबा देना और इस वीडियो का लाइक ही हम रखते हैं टू थाउजेंड लाइक्स। तो भाई लाइक किए बगैर कहीं मत जाना और जब तक आप लाइक नहीं करोगे मैं वीडियो को शुरू नहीं करूँगा। चलिए शुरू करते हैं। देखिए हमने कल क्या प्लान किया था nifty के अंदर, हमारा क्लियर कट प्लान था। अगर इस मार्केट को गिरना है, just because option chain data में पुट राइटिंग बहुत स्ट्रॉन्ग हुई हुई थी और मैंने आप लोगों को कल क्या बोला था कि हमें एफ एन ओ डेटा देखना होगा। जो पंद्रह आठ सौ पे कॉल राइटिंग है, इतनी डीप इन द मनी, इतना एग्रेसिव कौन हो रहा है भाई जो ये राइटिंग करके जा रहा है। और शाम को हमें जवाब मिला वो सारी की सारी राइटिंग कॉल राइटिंग रिटेलर ने करी थी। अगर मैं आपको एफ एन ओ डेटा दिखाऊं, ये एफ एन ओ डेटा मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया था। इसमें मैंने आप लोगों को एक चीज़ बोली थी कि केवल एक ऑड चीज़ है इस चीज़ में, डेटा में, कि क्लाइंट्स के पास थर्टीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड जो है वो फ्यूचर लॉन्ग है, ठीक है, फ्यूचर लॉन्ग है। But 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 main important चीज़ क्या है, फ्यूचर की एक्सपायरी कब होती है, वो होती है मंथली में। इंडेक्स कॉल और पुट होती है रिटेलर्स जो ज़्यादातर बाय करता है उनकी एक्सपायरी होती है वीकली, और वीकली एक्सपायरी में रिटेलर जो है क्लाइंट्स लगभग एक लाख बीस हज़ार कॉल शॉर्ट करके बैठा हुआ था। रिटेलर के अलावा बहुत कम और किसी के पास कॉल शॉर्टेड थी। अगर आप देखें प्रोज ने भी अपनी शॉर्ट पोजीशन जो थी कॉल की वो काटी थी, तो रेजिस्टेंस ऊपर से हट रहा था। एक और इम्पॉर्टेंट चीज़, रिटेलर ने कल पुट्स जो है वो भी बाय करी थी, ठीक है। एफ आई आई जो है पुट कंसोलिडेशन अपनी लेके चल रहे हैं हेज के लिए, बट ओवरऑल अगर आप एफ आई आई का देखेंगे तो उनके पास नेट लॉन्ग पोजीशंस थी। और साथ में अगर आप देखें जो प्रोज थे उन्होंने भी पुट बाय करनी स्टार्ट कर, उन्होंने पुट बाय की जगह पुट शॉर्ट करनी जो है वो स्टार्ट कर दी थी, क्योंकि फोर्टीन थाउजेंड कॉन्ट्रैक्ट्स यहाँ पे शॉर्ट किए गए हैं। ये थोड़ा टाइपिंग एरर है। बाकी अगर आप देखें तो डेटा पॉजिटिव था जस्ट फ्यूचर की पोजीशन को छोड़कर, और वही हमें मार्केट आज डेटा में होता हुआ दिखाई दिया है। देखिए उसके बाद जब मूव निकल गया, बहुत सारे लोग मेरे पास मैसेज कर रहे थे कि सर ट्रेड निकल गया, ट्रेड निकल गया। मैंने आप लोगों को कल क्या बोला था, पंद्रह हज़ार नौ सौ पंद्रह निकले तो हमें बाय करना है, सोचना नहीं है उसके बाद। उसके बाद ज़्यादा हम दिमाग लगाएंगे ये क्या हो रहा है, अमेरिका क्या हो रहा है, यूरोप क्या हो रहा है, उस सब में आप रह जाओगे। अगर आपको तेज़ी खेलनी है एक स्टॉप लॉस आप लगा लीजिए 15,915, 910 का स्टॉप लॉस लगा के अपन लोग तेज़ी खेल सकते हैं। किसी से यहाँ पे ट्रेड मिस हो गया ऑल टाइम हाई काटने के बाद, ये देखिए ट्रेड किस तरीके से किया जाता है। यहाँ पे एक स्विंग बनाया, इस स्विंग का लो आपने स्टॉप लॉस लगा लिया और उसके बाद हम जब ये ब्रेकआउट हुआ, अगर आप इस चीज़ को देखिए इस तरीके से यहाँ पे इसका ब्रेकआउट हुआ, मिनी ब्रेकआउट फाइव मिनट चार्ट में, तब आप ट्रेड में एंट्री ले सकते हैं। इस तरीके से प्राइस एक्शन वर्क करता है। अब रैली छूट गई, बहुत सारे लोगों के मैसेज आ रहे हैं। उसके बाद सेकंड हाफ में मैंने आप लोगों को एक ट्रेड बताया जो मेरे को मेरे एनालिसिस के हिसाब से बना था कि nifty में एक फिबोनाची लेवल था 16,030, 16,025 का, अगर हम फिबोनाची लगाते हैं तो उसमें, बट वो अगर क्रॉस करना है तो banknifty को ब्रेकआउट देना पड़ेगा 34,900 का, जो मैंने क्लियर कट आपको टेलीग्राम पे बता दिया था। और उसके बाद आप देखिए ये लेवल nifty में ब्रेक हुआ और ये लेवल पे बार बार आके सपोर्ट लिया। इससे आप लेवल की इंपॉर्टेंस बता सकते हैं। जब एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस होता है, अगर वो सही में लेवल स्ट्रॉन्ग है, सही में लेवल इंपॉर्टेंट है, तो वो सपोर्ट की तरह एक्ट करेगा। और sixteen thousand thirty, sixteen thousand twenty five ने सपोर्ट की तरह एक्ट किया, ब्रेकआउट हुआ और उसके बाद तो शॉर्ट कवरिंग ने मार्केट को पूरा उड़ा दिया ऊपर की साइड। बहुत अच्छा आज ट्रेंडिंग डे, फाइनली इतने दिनों बाद ट्रेंडिंग डे मिला और विक्स में भी लगभग सेवन परसेंट के आसपास जो है वो उछाल आ गया, जस्ट because momentum इतना बड़ा इंट्रा डे में हुआ, क्योंकि सारी तेज़ी इंट्रा डे में आई थी, एक बार के लिए थोड़ा नीचे भी आया था मार्केट जो फर्स्ट कैंडल में था, बाकी बहुत स्ट्रॉन्ग मोमेंटम आज के दिन हमें मार्केट में देखने को मिला है। अब हमें कल के लिए क्या स्ट्रेटेजाइज करना चाहिए, देखिए सबसे पहले तो मैं OPTION CHAIN डेटा देख देता हूँ, और इसीलिए मैं बोलता हूँ आप लोगों को कि OPTION CHAIN डेटा के बाद हमें एफ एन ओ डेटा का वेट करना चाहिए शाम को जो देर से आते हैं, और उस वक्त मैं आपको एक समरी भी दे दिया करूँगा डेटा की, जैसे मैंने कल दी है, क्योंकि पहले मैं थोड़ा पब्लिक का एक ओपिनियन जानना चाह रहा था इस चीज़ के ऊपर, बट अब मैं पब्लिक ओपिनियन के साथ अपना एक पर्सनल ओपिनियन भी आपको साइड में दे दूंगा, जिससे आपको थोड़ी हेल्प हो जाए। अभी हम अगर देखें तो 15,800 पर अभी भी 48,000 कॉन्ट्रैक्ट्स फंसे हुए हैं, 53,000 फंसे हुए हैं 15,900 पर, और पंद्रह सोलह हज़ार पे लगभग 65,000 कॉन्ट्रैक्ट्स फंसे हुए हैं। इतनी शॉर्ट कवरिंग हुई है, उसके बाद भी अभी भी बहुत सारे लोग ट्रैप हो चुके हैं। 16,050 पे 46,000, 16,100 पे 70,000 कॉल राइटिंग फंस चुकी है अभी के हिसाब से। और इस वक्त अगर आप nifty के फ्यूचर्स देख रहे हैं, अभी भी 30-40 पॉइंट ऊपर दिखा रहा है। अगर मैं वर्ल्ड मार्केट आपको थोड़ा दिखा देता हूँ, डाउ फ्यूचर 100 पॉइंट ऊपर है, नैस्डैक और एस एन पी फ्लैट है। यूरोपियन मार्केट्स माइल्डली पॉजिटिव है, इतनी ज़्यादा कोई पॉजिटिव नहीं है। जर्मनी में वीकनेस है जस्ट because वहाँ के इकोनॉमिक डेटा ख़राब आए हैं, बाकी ओवरऑल वर्ल्ड मार्केट ठीक है अभी तो। बट जैसे कि मैंने आपको कल बोला था, एक चीज़ मैं दिखाना चाहूँगा, ये अपडेट मेरे को देना ज़रूरी था।
काफ़ी लोग पूछते हैं क्या टेक्निकल सही में वर्क करते हैं। मैंने आप लोगों को क्या बोला था, डाउ जोन्स 35,180 200 के ऊपर जब तक नहीं निकलेगा बड़ा ब्रेकआउट नहीं आएगा। कल का आप टॉप देखिए 35,197 से रिवर्स हुआ है और अभी एक बहुत क्रिटिकल ट्रेंड लाइन के ऊपर है। अगर 35,000 के ऊपर डाउ जोन्स दोबारा निकलता है, अमेरिकन मार्केट्स बुलिश होंगे और कल हम दोबारा रैली कर सकते हैं, इसमें कोई दोहराए नहीं है। बट ये ट्रेंड लाइन नहीं ब्रेक होनी चाहिए, इस ट्रेंड लाइन पे नज़र रखिएगा डाउ जोन्स के लिए, ये बहुत क्रिटिकल ट्रेंड लाइन है। अगर कुछ अभी भी बियर्स को उम्मीद है तो वो केवल इस ट्रेंड लाइन की उम्मीद है। अमेरिका में कुछ नेगेटिव होगा तब हमारे मार्केट में कुछ अभी दिक्कत होगी, वरना हमारे खुद के जो क्यूज़ हैं वो बहुत पॉजिटिव हैं, डेटा बहुत पॉजिटिव है और ये पुट राइटिंग बहुत स्ट्रॉन्ग है अगर आप देखें आज के दिन तो, क्योंकि 16,000 पे एक लाख तेईस हज़ार पुट राइटिंग आज के दिन हुई, एक लाख पैंतीस हज़ार ओवरऑल ओपन इंटरेस्ट बन चुका है। सोलह हज़ार एक सौ पे सिक्सटी सेवन थाउजेंड जो है वो पुट राइट हुई है और आज के दिन लगभग सिक्सटी नाइन थाउजेंड कॉन्ट्रैक्ट जो है वो आज के दिन राइट हुए हैं, टोटल बैठे हुए हैं। और उसके बाद अगर आप देखें पंद्रह नौ सौ पर भी एक लाख चालीस हज़ार, पंद्रह आठ सौ पर भी एक लाख बाईस हज़ार। तो अगर आप आज के दिन देखेंगे ना तो अंधी कॉल पुट राइटिंग हुई है, जैसी बहुत दिनों बाद मेरे को इतनी स्ट्रॉन्ग पुट राइटिंग देखने को मिली है। तो डेटा ओवरऑल अभी आप सामने से देखते हैं ऊपर से बहुत पॉजिटिव है, OPTION CHAIN का डेटा, इसमें कोई दो राय नहीं है। बट जैसे मैं आपको बोलता हूँ शाम को एफ एन ओ डेटा देखना बहुत क्रिटिकल है, क्योंकि अगर वहाँ पे ये पता चला कि पुट राइटिंग रिटेलर ने करी है तो ये पुट राइटिंग की जो स्ट्रेंथ है वो ऑटोमेटिकली 50% कम हो जाएगी। और ये जो हल्की फुल्की कॉल राइटिंग हुई है, वैसे लगता तो नहीं मेरे को कोई कॉल राइटिंग बिग प्लेयर्स में आज करके गया होगा, बट अगर ये बिग प्लेयर्स द्वारा करी गई होगी that would be जो मार्केट के लिए कैप की तरह काम करेगा। बट जैसे कि हम बोलते हैं price action is the king, जो कि हमें आज के दिन ट्रेड में देखने को मिला। अब आपके लिए कल के लिए क्या ट्रेड बनेगा, देखिए एक तो इसने आज के जो सपोर्ट्स है ना वो बहुत नीचे हैं। nifty खुले नीले आकाश में जिसे बोलते हैं उस तरीके से ऊपर है, आपके पास कोई लेवल नहीं है, आप केवल अंदाज़ा लगा सकते हो, फिबोनाची से ट्रेड निकाल सकते हो। तो अगर मैं फिबोनाची लेवल आपको एक अगला इंपॉर्टेंट बताऊं तो वो यही है thirty sixteen thousand one hundred and thirty five, जहां पे आज इसने एक क्रिटिकल रेजिस्टेंस लिया, वन थर्टी फाइव का लेवल एक बहुत क्रिटिकल फिबोनाची लेवल है। तो यहाँ पे अगर मान लीजिए मार्केट हल्का फुल्का गैप डाउन होता है कल के दिन और इस लेवल को ब्रेक करता है, तब आप एक नया जो है पोजीशन इनिशिएट कर सकते हैं, पहली चीज़, ठीक है। बट ये स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ करना है, क्योंकि ये लेवल दोबारा ब्रीच होगा तो नीचे इसके पास सपोर्ट यहाँ पे या तो ये स्विंग एक एज अ सपोर्ट एक्ट करेगा, क्योंकि यहाँ पे आपको दिख रहा है ये स्विंग आपके लिए सपोर्ट एक्ट करेगा 16,090 और 16,100 की रेंज। ये ब्रीच होगा तो ये नीचे की साइड एटलीस्ट 16,050 और 16,025 तक नीचे की साइड आ सकता है, इसमें कोई जो है इसे दिक्कत नहीं होगी, ठीक है।
बट मेरे लिए क्या है, thirty five, sixteen thousand one thirty five का लेवल ब्रीच होता है, ऊपर की साइड के मेरे टारगेट्स होंगे एटलीस्ट 16,200। पहला टारगेट हम सेफ लेके चलेंगे और एग्रेसिव टारगेट जब हम स्टॉप लॉस ट्रेल करते जाएंगे तो एक लेवल निकल के आया है जो है 16,275। ये भी एक फिबोनाची लेवल है जो मेरे लिए निकल के आया है और कल के लिए मेरे काम करेगा। तो ये एक बहुत क्रिटिकल लेवल्स हैं। 16,200 पहला जो है प्रॉफिट बुकिंग एरिया है, इसके आसपास आप प्रॉफिट बुक करना सोच सकते हैं या स्टॉप लॉस को ट्रेल कर लीजिए। और उसके बाद 16,275, तो ये दो ट्रेड मेरे बनते हैं। डेटा स्ट्रॉन्ग है, ओवरऑल मोमेंटम स्ट्रॉन्ग है, बट अमेरिका में अगर कुछ गड़बड़ नहीं होती है तो हम लोग कल 16,200 भी क्रॉस कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत हमें नहीं होगी, just because on the base of data. और कल एसबीआई के रिजल्ट्स भी हैं तो banknifty कल एक्शन में हो सकता है, वो तो हम banknifty की वीडियो में डिस्कस कर ही लेंगे। नीचे की साइड अब क्या देखना चाहिए, देखो मैं आज भी आपको यही बोलता हूँ जो मैंने कल बोला था, अगर इस मार्केट को गिरना है हमें एक बड़ा गैप डाउन चाहिए। बड़ा गैप डाउन क्यों चाहिए? ये जो सारे पुट राइटर्स हैं, सोलह हज़ार के पुट राइटर हैं, सोलह हज़ार एक सौ के पुट राइटर्स हैं, पंद्रह हज़ार नौ सौ के पुट राइटर्स हैं, इनको ट्रैप करना होगा। तो मेरे को गैप डाउन चाहिए कम से कम सौ डेढ़ सौ पॉइंट का, तब कुछ हो सकता है मंदी की साइड। बट कल के लिए मेरे को ज़्यादा मंदी इसमें दिखाई नहीं देती है। ब्रेकआउट क्योंकि दो महीने का एक रेंज हमने बनाई थी, फिफ्टीन नाइन हंड्रेड नीचे की ऊपर की साइड और फिफ्टीन सिक्स हंड्रेड नीचे की साइड। दो महीने बाद हम उस रेंज को ब्रीच कर रहे हैं और इतना स्ट्रांगली वॉल्यूम्स के साथ ब्रीच कर रहे हैं, तो बहुत क्रिटिकल है कि अगर इसे गिरना है, इसे या तो इस लेवल के नीचे ओपन होना पड़ेगा तभी मार्केट गिरेगा। ये मेरे लिए एक बहुत क्रिटिकल लेवल है। अगर आपको शॉर्ट्स भी इनिशिएट करने हैं, जब तक 16,025 का लेवल ब्रीच नहीं होता है, शॉर्ट्स करने का सोचना भी मत। अभी हर डिप को बाय किया जाएगा और एग्रेसिवली बाय किया जाएगा, जस्ट because call writers फंसे हुए हैं। जब भी डिप आएगा कॉल राइटर का जो लॉस है वो थोड़ा कम होगा, तो कम लॉस पे वो अपनी कॉल जो उसने राइट करी हुई है उसे बाय करेगा, तो क्या होगा, मार्केट ऑटोमेटिकली ऊपर जाएगा। ठीक है, इस तरीके से डेटा में जब ट्रैपिंग होती है लॉन्ग्स की या शॉर्ट्स की, तो वो मार्केट को अपनी डायरेक्शन में चलाते रह सकते हैं। तो कल के लिए हमारा व्यू प्लान बिल्कुल सिंपल है, आप लोगों को समझ आ गया होगा। दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much for watching guys. जय हिंद, वंदे मातरम।